You are watching FNI News. एक मशहूर हिंदी गीत है, आप सभी ने सुना होगा, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। ये मैं क्यों कह रहा हूं, ये आगे मैं आपको अपनी खबर में बताऊंगा। नमस्कार, मैं हूं अमित मल्होत्रा। मेरी इस खास पेशकश कौन बनेगा निगम पार्षद में आपका स्वागत है। जी हां, इसी का नाम राजनीति है। यहां समीकरण रातों रात बदलते हैं। शय और मात के खेल में कब कौन सा मोहरा क्या चाल चलेगा कोई नहीं जानता। बहुत से लोग जो पिछले लंबे समय से टिकट की दरकार कर रहे थे और उन्हें टिकट नहीं मिला, लेकिन इस बार संभावना जताई जा रही है कि ऐसे अपेक्षार्थियों की झोली में आकर टिकट गिर सकता है। इसका एक संकेत दे रहे हैं इन दिनों क्षेत्र में लगे वो होर्डिंग्स, जिसमें एक और सिंधी समाज के युवा चेहरे यानी भरत वातवानी का चेहरा है, जो कि दिल्ली प्रदेश बीजेपी के सिंधी प्रकोष्ठ के अध्यक्ष हैं। वहीं दूसरा चेहरा है दिल्ली प्रदेश बीजेपी के पिछड़ा मोर्चे के अध्यक्ष भूपेंद्र गोटवाल का। ऐसे में ये नए राजनीतिक संकेत क्या हैं, आइए डालते हैं एक नजर। वजीरपुर विधानसभा की बात करें तो इन दिनों सिंधी समाज और पिछड़ा वर्ग की नई युवा पीढ़ी राजनीतिक रूप से खासी सक्रिय नजर आती है। कुछ ऐसा ही इशारा करते हैं वजीरपुर विधानसभा में लगे कुछ इस तरह के होर्डिंग्स, जिसमें एक और सिंधी समाज का युवा चेहरा भरत वातवानी, जो कि दिल्ली प्रदेश बीजेपी के सिंधी प्रकोष्ठ के अध्यक्ष भी हैं, वहीं दूसरी ओर दिखते हैं बीजेपी के दिल्ली प्रकोष्ठ के पिछड़ा मोर्चे के अध्यक्ष भूपेंद्र गोटवाल। सूत्र बताते हैं कि भरत वातवानी भी यहां की जनरल सीट पर अपनी दावेदारी कर सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हाल ही में पार्टी ने उन्हें दिल्ली प्रदेश के सिंधी प्रकोष्ठ का अध्यक्ष मनोनीत किया था। ऐसे में कहीं ना कहीं बीजेपी ये साफ संकेत देने की कोशिश कर रही है कि वो भरत वातवानी को यहां की जनरल सीट से चुनाव लड़वा सकती है। अगर इस विधानसभा के चारों वार्ड्स की बात करें तो अगर बीजेपी यहां से किसी नए स्थानीय युवा चेहरे को नहीं उतारती तो जानकार बताते हैं कि इस विधानसभा में बीजेपी का सूपड़ा साफ होना तय है। जैसा कि आप जानते हैं कि यहां के दोनों वार्ड्स यानी सावन पार्क और वजीरपुर वार्ड एससी के लिए आरक्षित हैं। ऐसे में टिकट बंटवारे में भूपेंद्र गोटवाल भी एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। Amit Malhotra, FNI news bureau.